नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिरपरिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, आइए आज हम सभी श्वास यानी कि दमा अस्थमा रोग के बारे में जानते हैं और इसके कुछ आसान होममेड रेमेडीज़ द्वारा इलाजों के बारे में जानते हैं। वायविडंग, सफ़ेद पुनर्नवा, चित्रक की जड़ की छाल, सतगिलोय, सौंठ, काली मिर्च, छोटी पीपर, असगंध, नागौरी, विधारा, बड़ी हरड़ का छिलका, बहेड़ा की छाल और आंवला की छाल, ये बारह औषधियाँ बाजार में किसी पंसारी की दुकान से दो दो सौ ग्राम खरीद लीजिए। इसके बाद सभी को साफ करके अलग अलग बारीक कूट कर एवं पीस करके मैदा छानने की छलनी में छान कर सभी को मिला करके एक जान कर लीजिए। इसके बाद बढ़िया गुड़ की एक तार की चाशनी बना करके उसकी मदद से छः छः ग्राम वजन की गोलियां बनाकर छाया में सुखा करके सुरक्षित रख लीजिए। जिन लोगों को चलने फिरने पर दम फूल करके श्वास में दमा पैदा हो जाता है, ऐसे दमे के रोग में पूर्ण रूप से लाभ होता है इससे। इसके अतिरिक्त कई पेट, आंत, जिगर, गला, फेफड़े, हृदय से संबंधित रोग तथा कमज़ोर नज़र, हाजमा बिगड़ जाना इत्यादि कष्टों में भी इस योग का प्रयोग परम लाभकारी होता है। सुबह एक गोली गाय के ताज़े दूध के साथ लेनी चाहिए। इस दवा से या इस दवा के सेवन से काल में किसी भी प्रकार का परहेज रखने की आपको आवश्यकता नहीं होती है। आप कुछ भी खा पी सकते हैं। चालीस वर्ष की आयु के बाद कुछ लोग अपने शरीर में एक प्रकार की हीनता अनुभव करते हुए निरुत्साहित जीवन व्यतीत करते हैं। ऐसे लोगों के लिए यह प्रयोग अति गुणकारी होता है। यह गोली सूखने पर सख्त हो जाती है, अतः प्रतिदिन सुबह एक गोली को खरल या इमाम दस्ता अथवा पत्थर के सिलबट्टे से फोड़कर बारीक चूर्ण सा बना करके दूध के साथ प्रयोग करना चाहिए। सुहागे का फूल और मुलेठी को अलग अलग करके अथवा कूट पीस करके कपड़छन करके बारीक चूर्ण बना लीजिए। फिर इन दोनों औषधियों को बराबर मात्रा में मिलाकर किसी शीशी में सुरक्षित रख लीजिए। साधारण दमा श्वास में आधा ग्राम से एक ग्राम तक की मात्रा में दवा दिन में दो से तीन बार गर्म जल से अथवा शहद के साथ प्रयोग कीजिए। बच्चों के लिए आधा ग्राम एक रत्ती की मात्रा या आयु के अनुसार कुछ अधिक आप दे सकते हैं। परहेज इसमें होता है दही, केला, चावल, ठंडे पदार्थों का सेवन नहीं करना है आपको। इसके प्रयोग से खांसी, जुकाम, श्वास, कफ, स्वरभेद, कुकुर खांसी तथा कई अन्य संक्रमणीय रोग भी दूर हो जाते हैं। ताज़ा जुकाम तो चुटकी भर दवा एक घूंट गर्म पानी में घोलकर दिन में तीन बार पिलाने से एक से दो दिन में ही समाप्त हो जाता है। जिन्हें गाढ़ा गाढ़ा बलगम बनने की शिकायत है और इतना खांसना पड़ता है कि जब तक बलगम बाहर नहीं निकलता तब तक चैन नहीं पड़ता है, उन्हें यह दवा शहद या मिश्री की चाशनी अथवा केवल कत्था लगाए हुए पान के साथ लेनी चाहिए। रात्रि में सोते समय साधारण से दुगनी मात्रा लेने से श्वास रोगी के रात्रि कष्ट में काफ़ी कमी हो जाती है। आवश्यकता के अनुसार तीन से चार सप्ताह के प्रयोग से साधारण दमा दूर हो जाता है। यह दवा बलगम को पखाने के रास्ते बाहर निकाल देती है। यदि बलगम कच्चा थूक की तरह निकलता हो तो इस दवा की एक चुटकी मुंह में डाल करके धीरे धीरे चूसने से कफ विकार नष्ट होते हैं। यदि आवश्यकता समझें तो सादा अथवा गुनगुना जल भी पिया जा सकता है। खांसी जुकाम जैसे बाल रोगों की यह विशिष्टता औषधि विशिष्टतः बच्चों के दमा रोग में भी ये परम लाभकारी होती है। दांत निकलते समय शिशु के मसूढ़ों पर हल्के हल्के इस मैदा की भांति महीन चूर्ण को दिन में दो बार मलने से शिशु के दांत सरलता के साथ और बिना किसी उपद्रव के निकल आते हैं। तीन से चार महीने तक दिन में दो बार इसबगोल की भूसी सेवन करने से हर प्रकार का श्वास रोग दूर हो जाता है। जब श्वास का वेग अधिक हो उस समय हींग और कपूर दो दो रत्ती मिलाकर गोली बना करके दो दो घंटे के अंतराल से सेवन कराने से श्वास गति सामान्य हो जाती है। जमाल घोटे की दीपक की लौ में जलाते हुए इसका धुआं नाक द्वारा अंदर लेने से श्वास रोग में लाभ होता है। सौ ग्राम चोब चीनी लेकर के 80 ग्राम पानी के साथ आग पर चढ़ा दें। जब पानी 30 ग्राम शेष रह जाए तब उतार कर छान कर ठंडा कर लें। 25 से 75 ग्राम तक की मात्रा में इस क्वाथ को प्रतिदिन तीन से चार बार पीने से श्वास रोग नष्ट हो जाता है। जावित्री को पान में रख करके खाने से श्वास रोग और दमा ठीक हो जाता है। बेलपत्र का स्वरस, अड़ूसे के पत्तों का रस और सरसों का तेल छः छः माशा मिलाकर के सात दिन पीने से श्वास रोग नष्ट हो जाता है। गुड़ और सरसों का तेल एक एक तोला मिला करके खाने से अथवा 21 या 40 दिन में श्वास रोग आपका ख़त्म हो जाता है। सौंठ एक गांठ, सफ़ेद फिटकिरी का फूल दो ग्राम, हल्दी एक गांठ और काली मिर्च पाँच नग को शक्कर में मिला करके खाने से श्वास और खांसी रोग दूर हो जाता है। इसके अलावा अंगूर का तीन से चार तोला रस गर्म करके रोगी को पिलाने से श्वास का वेग छूट जाता है। कफ अधिक हो तो रोगी को अदरक का रस और शहद छः छः माशा मिला करके पिलाने से आराम मिलता है। हल्के गर्म पानी में रोगी के दोनों पैर रखने से बढ़ी हुई श्वास तुरंत सामान्य हो जाती है। पाँच से सात बादामों की गिरी को पानी में पीसकर कुछ देर आग पर उबालें। उसके बाद थोड़ा थोड़ा रोगी को पिलाने से दमे का दौरा रुक जाता है। रोगी को केवल गर्म पानी अथवा गर्म दूध पिलाने से कफ पतला होकर के श्वास में आराम मिल जाता है। जी हाँ दोस्तों, ये कुछ एक ऐसी होममेड रेमेडीज़ हैं जिनके प्रयोग से आप दमा की शिकायत को दूर भगा सकते हैं। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।